तो दोस्तों आज है मेरे पास vivo Y33s और Realme 8 5G camera comparison के लिए। कैमरा specifications यहाँ पर बहुत हद तक आपको सेम मिलते हैं, जैसे कि दोनों में ही रियर पर आपको मिलता है ट्रिपल कैमरा सेटअप। केवल एक डिफरेंस यहाँ देखने को मिलेगा, Y33s में दिया गया है रियर पर 50 मेगापिक्सल का कैमरा, अपर्चर साइज है 1.8। वहीं Realme 8 5G में रियर पर प्राइमरी कैमरा दिया गया 48 मेगापिक्सल का और यहाँ भी अपर्चर साइज है 1.8। बाकी के दोनों कैमरे दोनों में ही सेम है, यानी कि 2 मेगापिक्सल का एक मैक्रो लेंस, 2 मेगापिक्सल का एक depth sensor. Ultra wide lens आपको दोनों में से किसी भी डिवाइस में देखने को नहीं मिलेगा। दोनों में ही फ्रंट पर आपको मिलता है 16 मेगापिक्सल का फ्रंट कैमरा। कैमरा परफॉर्मेंस की बात करें तो कुछ ये परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को मिलती है। अब यहाँ सबसे पहले अगर कलर्स की बात करें तो Realme 8 5G में आपको ओवर सैचुरेटेड कलर्स देखने को मिलेंगे, मतलब कलर ही थोड़ा सा हाई है Realme 8 5G का, डार्कर देन नेचुरल कलर्स आपको देखने को मिलेंगे। जबकि वहीं बात करें Y33s में तो वहाँ पर बहुत हद तक नेचुरल कलर्स देखने को मिलते हैं, बट नेचुरल कलर्स पूरी तरह से दोनों में से आपको किसी में देखने को नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पर अगर दोनों को आपस में कंपेयर करें तो Realme 8 5G के कलर्स थोड़े से ज़्यादा पंची नज़र आते हैं, इस वजह से फोटो भी Realme 8 5G के ज़्यादा बेहतर नज़र आते हैं। डिटेलिंग की बात करें तो वहाँ Realme 8 5G ज़्यादा बेहतर है Y33s के कंपेरिजन में। Auto Mode पर आपको दोनों में ही बारह मेगापिक्सल का फोटो देखने को मिलता है। डायनेमिक रेंज की बात करें तो वो Y33s में बहुत ज़्यादा बेहतर है, लेकिन दोनों को आपस में कंपेयर करें तो यहाँ भी मुझे Realme 8 5G थोड़ा सा बेहतर लगा। ओवरऑल अगर रियर कैमरे के Auto Mode की बात करें तो उस कंडीशन में Realme 8 5G Y33s से बेहतर परफॉर्म करता है। रियर कैमरे के Portrait Mode की बात करें तो कुछ ये परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को मिलती है। अब यहाँ पर दोनों में से किसी में भी आपको नेचुरल Portrait Mode देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी दोनों को कंपेयर करें तो Realme 8 5G में बहुत हद तक नेचुरल कलर्स देखने को मिलते हैं, जबकि Y33s में आपको अननेसेसरी रेड टोन शो होती है, जिस वजह से आपको अजीब सी स्किन टोन देखने को मिलती है। कंपेरिजन आप यहाँ कर ही सकते हो और देख सकते हो कि दोनों ही डिवाइसेस में क्या क्या डिफरेंसेस देखने को मिलेंगे। हालांकि एज डिटेक्शन की बात करें तो दोनों का ही काफ़ी कमाल का है। फ्रंट कैमरे की बात करें तो कुछ ये परफॉर्मेंस आपको यहाँ देखने को मिलती है। यहाँ भी सबसे पहले अगर डिटेलिंग की बात करें तो उस कंडीशन में Realme 8 5G का फ्रंट कैमरा ज़्यादा बेहतर परफॉर्मेंस देता है Y33s के कंपैरिजन में। और फ्रंट कैमरे में Y33s में भी आपको अननेसेसरी रेड टोन शो होती है स्किन टोन में, जबकि Realme 8 5G की बात करें तो बहुत हद तक यहाँ पर नेचुरल स्किन टोन देखने को मिलती है। तो यहाँ भी अगर दोनों को कंपेयर करें तो नेचुरल फोटोग्राफी में या फिर कहें थोड़ी सी नेचुरल Selfie अगर आपको चाहिए तो फिर उस कंडीशन में Realme 8 5G बेहतर है। और आपको एकदम चमकती दमकती या फिर कहें आर्टिफिशियल Selfie चाहिए तो उस कंडीशन में Y33s ज़्यादा बेहतर रहेगा। हालांकि डिटेलिंग अच्छी होने की वजह से Realme 8 5G पर आपको ज़्यादा शार्प Selfie देखने को मिलती है as compare to Y33s। Low light photography की बात करें तो यहाँ भी Realme 8 5G Y33s को बीट करता है। सेम लाइटिंग कंडीशन में आपको Realme 8 5G से ब्राइटर फोटोज़ देखने को मिलेंगे as compare to Y33s। इसके अलावा Y33s में आपको नॉइज़ भी बहुत ज़्यादा देखने को मिलता है, जबकि सेम कंडीशन में Realme 8 5G बहुत बेहतर परफॉर्म करता है।
दोनों ही डिवाइसेस में नाइट में फोटोग्राफी के लिए नाइट मोड भी दिया गया है। इंडिविजुअली दोनों ही डिवाइसेस का नाइट मोड काफ़ी कमाल का है, लेकिन अगर दोनों को आपस में कंपेयर करें तो यहाँ भी Realme 8 5G Y33s को बीट करता है। कुछ फोटो मैंने एलईडी फ्लैश का यूज करके भी लिए हैं और यहाँ Y33s में आपको अननेसेसरी रेड टोन शो होती है, जबकि Realme 8 5G यहाँ भी बेहतर परफॉर्मेंस देता है Y33s के कंपेरिजन में। Video recording की बात करें तो मेरे बिना कुछ कहे आप खुद जज करिए कि आपको इनमें से किस डिवाइस का वीडियो ज़्यादा बेहतर नज़र आता है। यह है दोनों ही डिवाइसेस के रियर कैमरे से रिकॉर्ड किया गया एक फुल एचडी का वीडियो सैंपल। अब यहाँ पर सबसे पहले कलर्स की बात करें तो यहाँ भी वाई थर्टी थ्री एस में आपको अननेसेसरी रेड टोन शो होती है फोटो वीडियो में, तो जिस वजह से आपको कलर्स एकदम नेचुरल देखने को नहीं मिलते। वहीं Realme 8 5G की बात करें तो कलर ह्यू हाई होने की वजह से यहाँ पर आपको ज़्यादा पंची कलर्स देखने को मिलेंगे as compare to Y thirty three S. Detailing के मामले में यहाँ दोनों ही काफ़ी बेहतर परफॉर्मेंस देते हैं। इसके अलावा अगर स्टेबलाइजेशन की बात करें तो उस कंडीशन में मुझे Realme 8 5G ज़्यादा बेहतर नज़र आया। इसके अलावा एक लुक लेते हैं डायनेमिक रेंज पर, तो उसके लिए तो अब यहाँ से आप देख सकते हो दोनों ही डिवाइसेस में डायनेमिक रेंज काफ़ी अच्छी देखने को मिलती है। दोनों ही डिवाइसेस यहाँ पर काफ़ी बेहतर परफॉर्म करते हैं। अब जो मेन डिफरेंस यहाँ रहेगा वो कलर्स का ही रहेगा और पर्सनली मुझे यहाँ Realme 8 5G ज़्यादा बेहतर नज़र आया। तो दोस्तों यही था मेरा वाई थर्टी थ्री एस और Realme 8 5G के बीच Camera Comparison. अब यहाँ पर मुझे हर जगह पर Realme 8 5G का कैमरा ज़्यादा बेहतर नज़र आया as compare to Y thirty three S. शायद ही कोई फील्ड हो जहाँ पर वाई थर्टी थ्री एस का कैमरा Realme 8 5G को बीट करता हो। तो कैमरा परफॉर्मेंस के मामले में यहाँ Realme 8 5G पूरी तरह से वाई थर्टी थ्री एस से बेहतर है। बाकी का आप क्या सोचते हो दोनों ही डिवाइसेस के बारे में, क्योंकि परफॉर्मेंस मैंने यहाँ आपको दिखा ही दी, तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताना ना भूलें। तो दोस्तों मुझे मेरी वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब। मेरा नाम है धर्मेश, आप देख रहे हो PhoneHINDI. अगले वीडियो में जल्दी ही अपलोड करूँगा, तब तक के लिए गुड बाय, आपका दिन शुभ हो।